सिर्फ पाँच मिनट आपने इसे चेहरे पे लगाना है। लाइव रिजल्ट आप लोग देख रहे हो, स्किन आपकी एकदम साफ़ हो जाती है, Glow करती है, जितने भी चेहरे पे दाग धब्बे हैं, पिगमेंटेशन है, सब ख़त्म हो जाता है। आप इसे स्टोर भी कर सकते हो, सारा डिटेल मैंने वीडियो में बताई हुई है।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप सभी अच्छे होंगे। तो फिर से मैं लेकर के आई हूँ आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो जिससे आपकी स्किन एकदम Glow करेगी, निखार जो आप देखना चाहते हो। क्यों? क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ दुल्हन वाला उपटन। हमारे यहाँ पे दुल्हन का उपटन किस तरह से तैयार किया जाता है वो मैं आपको तैयार करके यहाँ पे दिखा रही हूँ। और अगर आपको फेस से रिलेटेड किसी भी तरह की समस्याएँ हैं, जैसे बहुत ज़्यादा टैनिंग हो गई है, दाग धब्बे हैं फेस पे, डार्क सर्कल्स हैं, कालापन बहुत ज़्यादा हो गया है, पिगमेंटेशन है, तो आप इस उपटन को महीने भर के लिए स्टोर करके रख सकते हो। जी हाँ, अगर आपने महीने भर के लिए इसे स्टोर करना है तो आप इसे ड्राई फॉर्म में स्टोर करोगे। बाकी अगर आप एज अ फेस पैक इसे डेली इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप हफ्ते भर के लिए पैक बना करके रख सकते हो, लेकिन पैक को बनाने का तरीका मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी, उसी तरह से आपने स्टोर करना है। अगर आप लिक्विड कर देते हो तो फिर आप इसको दो दिन से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं कि किस तरह से आपको इसे तैयार करना है। सारे इंग्रेडिएंट्स आपके किचन में मौजूद रहेंगे, दिक्कत की कोई बात नहीं है। बहुत ही छोटी मोटी चीज़ें हम इस्तेमाल करेंगे जो कि आपके घर पे इजीली मौजूद रहती हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। सबसे पहले तो देखिए एक बाउल ले लिया मैंने और एक ले ली है स्पून। अगर आप महीने भर के लिए स्टोर करना है तो इंग्रेडिएंट्स को आप उस तरह से ले सकते हो और ड्राई फॉर्म में ही आपको इंग्रेडिएंट्स को लेना है। तो सबसे पहले तो मैं लेने जा रही हूँ, ये है मेरे हाथ में बेसन। अगर आपने महीने भर के लिए स्टोर करना है तो आप लगभग तीन चम्मच के करीब बेसन लेंगे, लेकिन मैं यहाँ पे ये चार दिनों के लिए आपको पैक बना करके बताने जा रही हूँ, जिसको आप चार से पाँच दिन या हफ्ते भर के लिए भी स्टोर करके रख सकते हो। थोड़ा-थोड़ा लोगे और फिर उसे दूध डाल करके मिक्स करके आपने फेस पैक की तरह इस्तेमाल करना है और वही आपके चेहरे को एकदम क्लीन भी कर देता है। आपको एक्स्ट्रा फेस वॉश साबुन की की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब तक आप इस फेस पैक को यूज़ करेंगे तो आपने साबुन फेस वॉश नहीं लगाना है। तो देखिए ये हफ्ते भर के लिए है और एक चम्मच मैंने यहाँ पे बेसन की ले ली है। अब नेक्स्ट चीज़ आपको क्या लेनी है, ये है मेरे पास ओट्स का आटा। कैसे ओट्स लेना है आपने, थोड़ा सा उसको रोस्ट कर लीजिए, मतलब ऐसा होता है रोस्ट करने से कि ये ना बहुत फाइन पाउडर की तरह पिस जाता है ऐसे, या फिर आप धूप में थोड़ी सी देर के लिए सुखाइए और फिर उसे पीस लीजिए मिक्सर जार में। इस तरह से आपके पास एक फाइन आटे की तरह फिर ये आटा तैयार हो जाता है। तो ये आपको लेना है। ओट्स बहुत ज़्यादा फायदेमंद होते हैं, मोस्टली लोग अपने वेट लॉस के लिए इसे इस्तेमाल करते हैं और अगर आपके पास है तो आप ज़रूर लीजिएगा। इन केस अगर किसी के घर में नहीं है, क्योंकि बहुत बार कमेंट्स आ जाते हैं, तो मैं पहले ही जो भी आपके कमेंट्स, जो भी आपकी जो चीज़ें हैं उनका सब्स्टिट्यूट भी बता देती हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए। अगर आपके पास ओट्स ना हुए तो आप जो गेहूँ का आटा हम रोटी बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, आप वो ले सकते हो। जो भी आपके पास इजीली अवेलेबल होगा वो लीजिएगा। ओट्स में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है, वहीं गेहूँ में भी फाइबर होता है भरपूर मात्रा में, साथ ही गेहूँ में ग्लूटेन भरपूर मात्रा में होता है जो आपकी स्किन को यंग और टाइट बनाता है। तो ये जो दोनों ही आटे हैं एंटी एजिंग का भी काम करेंगे, स्किन को टाइट करेंगे और साथ ही साथ आपकी स्किन के जो दाग धब्बे हैं उन्हें लाइट करने के लिए, फेस के जो मैल है, गंदगी है, कालापन है, उसे निकालने के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहता है। तो यहाँ पर देखिए एक चम्मच के करीब ही मैं ये ओट्स का आटा ले रही हूँ। मेरे पास था तो मैं ये ले रही हूँ, बाकी आपके पास ना हो तो आप गेहूँ का आटा लीजिएगा। ठीक है, दो चीज़ें हमने यहाँ पे इस्तेमाल कर ली। अब तीसरी जो चीज़ मैं यहाँ पे ले रही हूँ ये है जी देखिए मसूर की दाल है। इस तरह से जो थोड़ा ऑरेंज जैसे कलर की मसूर की दाल होती है वो आपको लेनी है और उसे एक बढ़िया मिक्सर जार में पीस करके थोड़ी सी देर उसको भी धूप में रखेंगे या फिर थोड़ा सा रोस्ट करोगे, गैस पे बर्तन में डाला और थोड़ा थोड़ा सा हिलाया, थोड़ा सा गर्म हो जाए तो जल्दी से इसका आटा जो है ना बहुत अच्छा फाइन पाउडर बन जाता है। बाकी धूप में रख के भी वही काम होगा। तो जैसे भी हो उस तरह से आपने लेना है और एक ही चम्मच के करीब मैं यहाँ पे मसूर की दाल का ये पाउडर भी ले रही हूँ। ठीक है जी, तीन चीज़ें हमने अभी तक ले ली हैं। अब चौथी जो चीज़ आपको लेनी है वो है चावल का आटा। चावल का आटा इसमें स्टार्च भरपूर मात्रा में होता है, स्किन लाइटनिंग के लिए सबसे बेहतरीन चीज़ होती है। ये आपके लिए एंटी एजिंग का भी काम करती है। आप कभी भी चावल के आटे को स्क्रब की तरह इस्तेमाल करके देखना, आप एक फेस पैक की तरह इस्तेमाल करके देखना, आप देखोगे कि आपकी स्किन एकदम से आपको लगेगा कि ब्राइट हो गई है, लाइट हो रही है, दाग जो भी फेस के हैं, गंदगी है वो निकल जाती है। तो बहुत ही कारगर चावल का आटा होता है, ये एक बढ़िया स्क्रब का भी काम कर लेता है। तो आपको एक्स्ट्रा में स्क्रब करने की भी ज़रूरत नहीं रहेगी। तो ये देखिए ये चार तरह के आटे मेरे पास हो गए। और इसके बाद पांचवी जो चीज़ आपको लेनी है वो है हल्दी। अगर आपके पास घर की शुद्ध हल्दी है तो आप वो ले सकते हैं। इन केस अगर आपके पास घर की शुद्ध हल्दी <clears throat> नहीं है तो कस्तूरी हल्दी, अम्बा हल्दी, ये हल्दियाँ आप ले सकते हैं। घर की जो शुद्ध हल्दी होती है तो उसका कलर कुछ इस तरह का होता है, जबकि जो आप बाज़ार से हम खाने वाली लेकर के आते हैं ना, सब्जी में डालते हैं, तो उसका कलर आप देखना, कभी नोटिस करना, वो थोड़ा अलग ही तरह का येलो होता है। क्यों? क्योंकि उनमें फूड कलर एडेड एडेड होते हैं और अगर आप वो वाली हल्दी अपनी स्किन पे इस्तेमाल करोगे तो कई लोगों को वो सूट नहीं करती है, रैशेज हो सकते हैं। इसलिए मैं हमेशा बोलती हूँ कि अगर आपने हल्दी अपनी स्किन केयर के लिए इस्तेमाल करनी है तो अम्बा हल्दी, कस्तूरी हल्दी, शुद्ध हल्दी ही यूज़ कीजिए। वो स्पेशली स्किन के लिए ही इस्तेमाल की जाती है। और इस हल्दी का क्या होता है कि ये आपके चेहरे पे गहरा पीला रंग नहीं छोड़ता है। मतलब आप इसके इसको यूज़ करोगे ना, कभी अगर आपको पिंपल हो जाए तो मैं आपको एक टोटका बताती हूँ कि आपने इस तरह की हल्दी लेनी है और इसमें एलोवेरा के साथ ही मिक्स करनी है और उस पिंपल पे लगा देनी है। रात को लगा लेना, सुबह आप देखोगे कि आपका पिंपल गायब हो गया है। फिर उसके पीछे थोड़ा सा दाग रह जाता है एक दो दिन।
तो रेगुलर आप लगाते रहिए कि तो हफ़्ते भर में आप देखोगे कि वो दाग भी गायब हो चुका है। तो इतनी कारगर होती है, एंटीसेप्टिक एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ हल्दी में होती है। और हल्दी आपने सुन ही रखा होगा, किसी को घाव हो जाता है तो वहाँ पे पुराने ज़माने में तो ट्रीटमेंट हल्दी से ही हो जाता था, कट जाता था, कुछ भी हो जाता था तो वहाँ पे हल्दी बाँध देते थे और एक दो दिनों में वो जो घाव था ना वो बिल्कुल दुरुस्त हो जाता था। तो इतनी इफ़ेक्टिव है ये, लीजिएगा ज़रूर और शुद्ध हल्दी ट्राई कीजिएगा कि शुद्ध हल्दी ही आप लें। तो यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून के जितना मैंने हल्दी ली है, इतना ही आपको भी लेनी है। एक एक चम्मच का मैं ये आपको ये जो पैक है ये चार दिन के लिए चल जाएगा जो मैं ये बनाने जा रही हूँ। और अब देखिए इसके बाद आपको क्या लेना है, ये है मेरे हाथ में चंदन पाउडर। चंदन जो है ना, जैसे कि अब मौसम भी बदल रहा है, चंदन मतलब खुशबू ही कितनी प्यारी होती है ना, तो एक तो आपकी स्किन को महकाता है एंड सेकेंडली क्या कि आपकी स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। गर्मियों के टाइम में तो आपके पास घर में ज़रूर होना चाहिए, ठंडक का एहसास भी दिलाएगा, साथ ही आपके जो ओपन पोर्स की समस्या हो जाती है वो ख़त्म करेगा। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा पसीना आता है तो उसे कंट्रोल करने के लिए भी बहुत कारगर है। स्किन के लिए बहुत सारे बेनिफिट्स हैं चंदन के। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच के करीब चंदन भी ले लिया है। इन केस अगर किसी के पास ना हो तो वो स्किप कर सकता है, ऐसे नहीं कि भैया हाँ अब मेरा पैक कंप्लीट नहीं हो पाएगा, अब मेरा जो उपटन है वो तैयार नहीं हो पाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। वो वो लोग स्किप कर सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए, आपके पास होनी चाहिए ये जो स्किन केयर की एक दो चीज़ें मैंने बताई आपको। और अब इसके बाद ये है जैगरी पाउडर, जो कि बहुत इफ़ेक्टिव होता है। इसमें आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है जैगरी पाउडर में। और आयरन जो है आपकी अगर इसमें भरपूर मात्रा में पाया जाता है तो आपके चेहरे पे ब्लड फ्लो को ये इंक्रीज करता है। ब्लड फ्लो इंक्रीज होगा तो ऑटोमेटिकली चेहरे पे पिंकिश निखार आएगा। और इसमें ना सिर्फ आयरन ही और भी बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। आपने सुन ही रखा होगा कि जो लोग खाना खाने के बाद छोटा सा गुड़ का पीस खा लेते हैं ना तो उनका गला एकदम साफ रहता है, तो बड़ी सी बड़ी गंदगी को ये एकदम क्लीन कर देता है। तो इसी तरह से आपकी स्किन के प्रॉब्लम्स को भी ये सॉल्व करेगा और बहुत सारे स्किन बेनिफिट्स इसमें होते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच के करीब जैगरी पाउडर भी ले लिया है। टेंशन मत लीजिए अगर थोड़ा सा दरदरा भी होगा, क्योंकि जब ये घुलता है ना तो एक, एकदम लिक्विडी फॉर्म में आ जाता है। और देखिए इसके बाद आपको क्या लेना है मैं बताती हूँ। इसके बाद आपको लेना है, ये मेरे पास देखिए ऑयल है, आप इसकी जगह पे विटामिन ई के कैप्सूल भी ले सकते हो, लेकिन तीन से चार कैप्सूल आपको लेने पड़ेंगे जो मैं ये बताने वाली हूँ आपको। और ये विटामिन ई ऑयल ही है, मार्केट में आते हैं विटामिन ई ऑयल अगर आपके पास हो तो, या फिर आप बादाम रोगन ले सकते हो, वो भी आपको बस इसी तरह की शीशी मिलती है, छोटी सी शीशी सौ डेढ़ सौ रुपये की होती है। और वो स्वीट आलमंड ऑयल होता है जो जो हम अपने बालों में लगाते हैं ना, वो वाला नहीं लगाना है, ध्यान दीजिएगा इस चीज़ का कि वो स्किन पे नहीं लगाना है आपको, जो स्पेशल स्किन के लिए ही होता है स्वीट आलमंड ऑयल, वो आपको लेना है।
अच्छा, इसके साथ ही एक और चीज़ आपको इसमें ऐड करनी है, वो है देखिए जी ग्लिसरीन। ग्लिसरीन में हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती है, आपकी स्किन को ये सॉफ्ट बना देती है। जो भी जिनको भी प्रॉब्लम होती है ओपन पोर्स की, उनके लिए रामबाण इलाज है ये। पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम को भी ये सॉल्व करती है। तो ये आपको लेनी है और ये भी मैंने आपको बहुत बार बोला है कि आपके घर पे होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा महँगी ये भी नहीं आती, नियर बाई मेडिकल स्टोर में ही ईजिली मिल जाती है। तो यहाँ पर लगभग आधी चम्मच के करीब आपको ये ग्लिसरीन इसमें ऐड कर लेनी है। ग्लिसरीन ऐड करने के साथ ही साथ साथ ही आपको एक तो मैंने बताया ये बादाम ऑयल लेना है और बादाम ऑयल इन केस ना हो तो आप उसकी जगह पे कोकोनट ऑयल भी ले सकते हो। Extra virgin pure coconut oil ही आपने लेना है, क्योंकि ये देखिए इस तरह से जाम हो चुका है, दिक्कत की कोई बात नहीं है, थोड़ा सा मैं यहाँ से भी ले लूँगी। इसको अगर गर्म करके डालूंगी तो बहुत बढ़िया तरह से ये एकदम मिक्स हो जाएगा, लेकिन क्योंकि मैं आपके सामने यहाँ पे बना रही हूँ तो चलो कोई दिक्कत नहीं है, मैं इसको इसकी हेल्प से अब मिक्स कर लूँगी। अब देखिए स्टोर करने की बात बता दूँ, अगर आपने इसमें पानी या कोई भी लिक्विड चीज़ इसमें यूज़ करते हो तो आप इसको ज़्यादा दिन तक स्टोर नहीं कर पाओगे। इसे आपको सिर्फ और सिर्फ ऑयल की मदद से ही, जैसे हम आटा गूंदते हैं ना, तो उस तरह से आपने इसे ऑयल की हेल्प से ही एक बढ़िया डो साइज़ का तैयार करना है और उस डो को आपने स्टोर कर लेना है, फ्रिज में रख लेना है। हफ्ते भर के लिए आप डेली फिर थोड़ा थोड़ा सा एक चम्मच के करीब लीजिए वहाँ से और उसमें कच्चा दूध ऐड करके उसको मिक्स करके एक पैक बनाइए और उसे अपने चेहरे पे लगाइए। डेली आपने ये काम करना है, साबुन फेस वॉश भूल जाना है आपने एक हफ्ते भर के लिए और फिर आप देखेंगे कि आपकी स्किन कितनी ग्लो कर रही है, जो निखार आप देखना चाहते थे अपने चेहरे पे वो आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए मैं भी ऐसा कर लेती हूँ, तो बढ़िया रहेगा कि आप कोकोनट ऑयल के साथ इसे मिक्स कर लें। बाकी जिनके पास है वो इस तरह से भी ले सकते हैं। तो मैं दोनों ही चीज़ों का इस्तेमाल करूँगी क्योंकि कोकोनट ऑयल जो है थोड़ा सा जाम हो चुका है, तो मैं थोड़ा सा इसको गर्म करके आती हूँ।
नारियल तेल को गर्म करने के लिए मैंने उसे गर्म पानी में रखा। थोड़ी देर मुझे ध्यान नहीं रहा उसे देखने का और वो सारा ही जल गया। <laughs> मेरे ब्लॉग चैनल पे आप ब्लॉग देख सकते हो, वहाँ पे मैं डेली शेयर करती हूँ जो कुछ भी लाइफ में होता रहता है। बाकी यहाँ पे फिर मैंने इस्तेमाल कर लिया कच्ची घानी मस्टर्ड ऑयल और इसे भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इवन मैं भूल गई थी कि अगर आप सरसों की खली इसमें थोड़ी सी ऐड कर देते हैं, मतलब हमारे यहाँ पे जो दुल्हन के लिए उपटन बनता है उसमें सरसों की खली का भी इस्तेमाल किया जाता है या फिर सरसों के ऑयल को इस्तेमाल करते हैं। बस एक प्रॉब्लम होती है कि ये ना बहुत ज़्यादा तीखा होता है, आंखों में लगता है। तो इन केस आपको ये प्रॉब्लम हो तो आप इस पर इसकी जगह पे नारियल तेल को लीजिए, जैसे कि मैंने पहले ही बता ही दिया है आपको। फिर इसको एक अच्छी तरह से डो की तरह जैसे हम आटा गूंथते हैं उस तरह से रख लीजिए स्टोर करके फ्रिज में। और जब आपको यूज़ करना है तो सुबह एक चम्मच के करीब आप लीजिए और इसे कच्चे दूध के साथ आपने मिक्स करना है। कच्चे दूध के साथ मिक्स करते हो तो और भी अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं।
अच्छी तरह से आप जब मिक्स करते हो तो एक बढ़िया पैक की तरह ये बन जाता है। तो रेगुलर आप इसे यूज़ कर सकते हैं एज अ फेस वॉश भी और बाकी पैक की तरह भी। 10-15 दिन मिनट रखिए और फिर धो लीजिए।
तो इस तरह से पैक मैंने तैयार कर लिया है और इसे अब हम लगाएँगे अपने चेहरे के ऊपर। और आपके पास जो भी आपको सुटेबल लगे, जैसे अगर आपने सरसों का ऑयल लिया है तो सरसों का ऑयल आप मिक्स करने के लिए यूज़ कर सकते हैं या फिर कोकोनट ऑयल। बाकी अगर आप वो खली आती है इसकी सरसों की, तो आप थोड़ी सी वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सरसों का ऑयल जो होता है थोड़ा सा तीखा होता है तो आंखों में लगता भी है, और जो खली अगर आप इस्तेमाल करोगे सरसों तो वो भी थोड़ी सी लगती है, बट उससे घबराने की कोई बात नहीं है। और अगर आप ना इसे यूज़ करना चाहें तो आप स्किप भी कर सकते हो।
ऐसी कोई भी चीज़ जो आपको सूट ना करे उसे आप स्किप कर सकते हैं। उसका पता ऐसे चलता है जब आप लगाते हो तो आपको इचिंग होने लगती है या फिर रेडनेस होने लगती है, तो वो चीज़ आपको अपनी स्किन पे नहीं लगानी चाहिए। बाकी अगर ये आंखों में लग भी रहा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है। जैसे कि आपने देखा मैंने भी लगाया और रिजल्ट्स ओ माय गॉड, मतलब स्किन आपकी एकदम साफ़ सुथरी हो जाती है। तो तीन दिन रेगुलर आप इसे लगा सकते हो। आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।